Daily, weekly और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए। ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे। महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। यह वीडियो है मेष यानी कि एरीज लग्न के मई 2022 के मंथली राशिफल का। यह मंथली राशिफल लग्न पर आधारित होता है, लेकिन आप अपनी राशि से भी इसको देख सकते हैं क्योंकि जनरल प्रेडिक्शन होती है। आपकी लाइफ के जितने भी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स होते हैं, जैसे कि general prediction, career, business, love life, married life, students, finances, health, इन सभी को यह राशिफल टच करता है। इन सभी एस्पेक्ट्स पर एक संक्षिप्त पर चर्चा होती है। साथ ही में वीडियो के अंत में एक उपाय भी बताया जाता है जिसको करने से महीने की काफ़ी नकारात्मकता दूर होगी और सकारात्मकता आपकी लाइफ में आएगी। तो शुरुआत करते हैं एरीज यानी कि मेष लग्न के मई 2022 के मंथली राशिफल का जनरल प्रिडिक्शंस के साथ। शुरुआत करते हैं मेष लग्न के जनरल प्रिडिक्शंस के साथ। लग्न की बात करेंगे, लग्न के स्वामी की प्रमुखतः बात करेंगे। यदि लग्न में देखें तो उच्च के सूर्य बैठे हैं और महीने के मध्य भाग तक यहीं पे बैठेंगे तो ये अच्छा होता है। जब भी लग्न में कोई ऐसा ग्रह आके बैठता है जो कि उच्च का होता है आपकी उस राशि में, तो वो अच्छा प्रभाव देता है। लेकिन यहाँ पर सूर्य राहु के प्रभाव में रहेंगे। अब ये और कहीं पे होता तो मैं कहता कि ये अच्छा है। अगर अष्टम में होता तो कुछ अचानक से चेंजेस आते, दूसरे घर में होता तो अचानक से पैसा आ सकता था, लेकिन यहाँ पर हो रहा है तो ये ग्रहण दोष भी बनता है। तो थोड़ा अपनी सेहत का आपको ध्यान देना पड़ेगा, स्पेशली महीने के शुरुआती भाग में, क्योंकि वो अमावस्या के आसपास का समय होगा। वहाँ पे सूर्य तो होंगे और महीने की शुरुआत में चंद्रमा भी वहीं पे होंगे, तो बहुत स्ट्रॉन्ग ग्रहण योग और अमावस्या योग बन रहा है। तो महीने की शुरुआत में अपनी मानसिक सेहत का, शारीरिक सेहत का बहुत ध्यान देना है आपने। और कोई भी बड़ा निर्णय लेने से आपको महीने की शुरुआत में, स्पेशली शुरुआत के तीन चार दिन, चार पाँच दिन तक आपको बचना है। राहु वैसे लग्न में होते हैं तो अच्छे प्रभाव देते हैं, लेकिन सूर्य को पूरी तरह से डोमिनेट कर देते हैं, इसलिए आपकी सोचने समझने की क्षमता थोड़ी सी धूमिल रहेगी, थोड़े से कंफ्यूज रहेंगे आप एटलीस्ट पंद्रह तारीख तक, जब तक सूर्य देवता मेष राशि में रहेंगे, क्योंकि आपके पांचवें घर के भी स्वामी हैं। अपने ऊपर से थोड़ा विश्वास कुछ समय से हट जाएगा। जैसा मैंने कहा, निर्णय आप काफ़ी गलत ले सकते हैं, तो निर्णय लेने की क्षमता भी आपकी बहुत कम रहेगी। <clears throat> अगर हम लग्न को देखें तो शनिदेव की दृष्टि रहेगी। शनिदेव आपके लाभ स्थान के स्वामी हैं और कार्य क्षेत्र के स्वामी हैं, यानी कि करियर में उछाल आ सकता है, करियर में <clears throat> काफ़ी लाभ अर्जित कर सकते हैं, ये चीज़ आपके लिए बहुत अच्छी है। और एक और अच्छी चीज़ है कि लग्न के स्वामी मंगल वो ग्यारहवें घर में बैठेंगे सत्रह तारीख तक, उसके बाद बारहवें घर में आ जाएंगे। तो सत्रह तारीख तक का समय आपके लिए भौतिक सुख सुविधाओं को अर्जित करने के लिए बहुत अच्छा है। कई तरह के लाभ आपको मिल सकते हैं, कई तरह की इच्छाएं आपकी पूरी हो सकती है, स्पेशली क्योंकि यहाँ पर लग्न के स्वामी, लाभ स्थान के स्वामी और कार्य क्षेत्र के स्वामी शनिदेव के साथ योग बना के बैठेंगे लाभ स्थान में, तो बिजनेस से, करियर से आपको एटलीस्ट महीने के शुरुआती मध्य भाग तक काफ़ी कुछ प्राप्त हो सकता है। प्रमोशन के चांसेस भी बन सकते हैं, उसका हम करियर वाले पार्ट में बात करेंगे। लेकिन ये आपके लिए अच्छा है। लेकिन जब भी मंगल शनि साथ में बैठते हैं तो एग्रेशन बढ़ती है, और क्योंकि यहाँ पे बैठकर शनिदेव आपके लग्न को देखेंगे और मंगल शनि दोनों पांचवें घर को देखेंगे तो आपके अंदर एक इनहेरिटेड एग्रेशन रहेगी। कई चीज़ों पर एग्रेसिवली रिएक्ट करेंगे जिसके कारण थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। तो अपनी एग्रेशन को आपको कंट्रोल करके रखना है। <clears throat> अगर हम कुछ योगों की बात करें तो महीने की शुरुआत में उभयचर योग है, दुरुधरा योग है, ये बहुत अच्छा है। भौतिक सुख सुविधाओं की प्राप्ति आपको अवश्य होगी। केदार योग बनेगा आपका, जो नभस योग होता है, ये भी बहुत अच्छा है आपके लिए। एक स्टेबिलिटी एटलीस्ट मटेरियलिस्टिक चीज़ों को लेकर आपको इस महीने देखने को मिल सकती है। एक शुभ योग बन रहा है, भेरी योग बन रहा है, ये भी बहुत अच्छे योग बन रहे हैं। लाइफ को आगे लेके जाने के लिए ये योग बहुत अच्छे होते हैं। साथ ही में आपके लिए इस पूरे महीने शुक्र एटलीस्ट तेईस तारीख तक, तेईस मई तक शुक्र बारहवें घर में रहेंगे। बारहवें घर में शुक्र का होना बहुत अच्छा होता है। <clears throat> कई इच्छाएं पूरी करता है शुक्र यहाँ पर बैठ के, तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छी चीज़ दिख रही है। तो ये सारी चीज़ें तो बहुत अच्छी है। पंद्रह तारीख तक एक राजयोग रहेगा क्योंकि सूर्य देवता पंचम स्थान के स्वामी हैं जो कि एक त्रिकोण स्थान है, वो लग्न में बैठेंगे तो ये एक राजयोग बनेगा, ये भी बहुत अच्छा है। और उसके बाद जब राहु अकेले रह जाएंगे कुछ दिनों के लिए, उसके बाद शुक्र उनको ज्वाइन करेंगे तो वो भी एक राजयोग देंगे, तो ये भी आपके लिए बहुत अच्छा है। सब कुछ बहुत ही पॉजिटिव दिख रहा है। थोड़ा और एनालिसिस कर लेते हैं आ, महीने को बांट के दस दस दिनों में। जो महीने का शुरुआती दस दिन का भाग है उसमें आपको थोड़ी साहस दिखानी पड़ेगी कई चीज़ों में, तभी चीज़ें आप सॉल्व कर पाएंगे। काफ़ी मेहनत भरे रहने वाले हैं आपके शुरुआती दस दिन। जो चीज़ें आपकी कंट्रोल में नहीं है उन चीज़ों पर ज़्यादा अपनी एनर्जी वेस्ट मत कीजिएगा, वरना जो इतना अच्छा समय दिख रहा है उसका लाभ नहीं उठा पाएंगे। साथ ही में किसी से भी कुछ सीखने को मिलता है, भले ही वो आपसे उम्र में, ओहदे में, किसी भी चीज़ में नीचे हो, तो आपको वो सीखने का मौका जाने नहीं देना, क्योंकि मुझे लग रहा है आपको महीने के शुरुआती दस दिनों में बहुत कुछ सीखने को प्राप्त हो सकता है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो बुकिश नॉलेज हो। जब हम महीने के बीच के समय की बात करेंगे तो ये समय प्लानिंग का बहुत अच्छा है, यानी कि बहुत अच्छी प्लान कुछ आप बना सकते हैं अपने लाइफ को लेकर। लाइफ आकी आपकी आगे बढ़ती हुई दिख रही है मुझे इस पार्ट में। कुछ नए लोग आपकी ज़िंदगी में आ सकते हैं पर्सनल लाइफ में या प्रोफेशनल लाइफ में, और वह भी आपके इमोशनल लाइफ पर एक पॉजिटिव इफेक्ट डालेंगे। चीज़ों को सोचने समझने की क्षमता आपके महीने के बीच में बहुत अच्छी रहेगी, जिसका आप बहुत अच्छी तरह से लाभ उठा सकते हैं। लेकिन लोगों की बातों को ज़्यादा पर्सनली मत लें, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि महीने के बीच के भाग में कुछ लोग जानबूझकर आप पर कुछ कटाक्ष के शब्दों का प्रयोग करेंगे आपके कॉन्फिडेंस को डाउन करने के लिए। जब हम महीने के अंतिम भाग में चलेंगे तो वहाँ पर थोड़े से चेंजेस अचानक से आपकी लाइफ में आएंगे जो आपको थोड़ा सा परेशान कर देंगे। मैं ये नहीं कह रहा कि चेंजेस नेगेटिव होंगे, लेकिन चेंजेस होंगे और चेंजेस को कभी-कभी हैंडल करना मुश्किल हो जाता है। वैसा ही आपके साथ होगा, लेकिन जो भी चेंजेस आते हुए दिख रहे हैं उनमें से कई चेंजेस पॉजिटिव ही आपके लिए होंगे। साथ ही में महीने के अंतिम भाग में कोई बहुत अच्छी न्यूज़ आपको प्राप्त हो सकती है जिसका आप शायद बहुत समय से वेट कर रहे थे। और महीने का अंतिम भाग बहुत सारे धनयोग भी आपके लिए लेके आएगा, तो धन की प्राप्ति भी आपको महीने के अंतिम भाग में बहुत सारी हो सकती है। तो ओवरऑल देखूं तो आपके लिए जनरल प्रेडिक्शंस के हिसाब से महीना बहुत अच्छा लग रहा है। चलते हैं करियर की तरफ, यानी कि जो लोग जॉब करते हैं उनकी तरफ। आ, अगर दसवें घर को देखें तो यहाँ पर दृष्टि तो किसी की नहीं पड़ रही है, लेकिन दसवें घर के स्वामी यानी कि शनिदेव लाभ स्थान में बैठे हैं, अपनी ही राशि में बैठे हैं। ये बहुत अच्छा है, ये लाभ योग है, यानी कि करियर से बहुत पैसा आएगा इस महीने। साथ ही में यहाँ पे लग्न के स्वामी रहेंगे सत्रह तारीख तक दसवें घर के स्वामी के साथ। ये राजयोग बनता है, धनयोग बनता है, लाभ योग बनता है। तो करियर के हिसाब से, प्रोफेशन के हिसाब से ये महीना अच्छा ही दिख रहा है। स्पेशली महीने का शुरुआती मध्य भाग आपके करियर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। आपको पूरी कोशिश करनी है कि जितने भी एफर्ट्स लगा सकते हैं महीने के शुरुआती आधे भाग में लगा दीजिएगा, क्योंकि उसके रिजल्ट आपको बहुत अच्छे प्राप्त होने वाले हैं। लाभ स्थान में बैठे हैं दसवें घर के स्वामी, इसका यह भी मतलब है कि यदि आपकी कोई इच्छा थी अपने प्रोफेशन को लेकर, वो इस महीने पूरी हो सकती है। जैसा आप चाहते थे उसका कुछ ना कुछ भाग्य तो उस कुछ ना कुछ पार्ट तो आपको इस महीने मिल सकता है। यानी कि जिस डायरेक्शन में आप चाहते थे कि आपका करियर बढ़े, कुछ ना कुछ परसेंटेज तो उस डायरेक्शन में आपका करियर बढ़ता हुआ दिख रहा है। क्योंकि लग्न में सूर्य होंगे और उच्च के होंगे तो अपने करियर में काफ़ी अथॉरिटी में भी रहेंगे, ये भी अच्छी चीज़ है।
थोड़ा और एनालाइज करते हैं करियर को। पूरे महीने को अगर तीन पार्ट्स में बांट दे तो महीने का जो शुरुआती भाग है ये आपके लिए थोड़ा मेहनत वाला होगा, तो इसीलिए हो सकता है आपको एक टीम एफर्ट की ज़रूरत पड़े। इसीलिए जब कभी भी अपने कार्यक्षेत्र में अपने आप को अकेला महसूस करें या आपको लगे कि आप कोई काम हैंडल नहीं कर पा रहे हैं तो किसी से मदद मांगने के लिए आपको झिझकना नहीं चाहिए। अदरवाइज़ आप उस चीज़ में, उस पर्टिकुलर काम में गल, गलत तरह से परफॉर्म कर सकते हैं। इसीलिए जहाँ भी लगे कि आपको किसी की मदद की ज़रूरत है तो किसी से मदद मांग लीजिएगा। जो भी मुश्किल काम हो उसको चैलेंज की तरह एक्सेप्ट करेंगे महीने के शुरुआती भाग में तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। जब महीने के बीच के भाग में आएंगे तो मुझे ये लग रहा है कि समय तो अच्छा है, लेकिन यदि आप किसी बड़ी पोजीशन पे हैं तो आपको ये समझना पड़ेगा कि जो आपके नीचे लोग हैं वो आपको लुकअप करते हैं, आपसे प्रेरणा लेना चाहते हैं, आपकी रिस्पेक्ट करते हैं। तो अपना जो <clears throat> काम करने का तौर तरीका है उसमें ग्रेस रखिएगा और अपने जो नीचे जो जूनियर्स हैं आपके, इंटर्न्स हैं आपके, उनको कुछ सिखाने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। साथ ही में अपने व्यवहार में आपको पूर्ण तरह से सौम्यता रखनी है। महीने के अंतिम भाग में आए तो यहाँ पे लग रहा है थोड़ा इमोशनल हो जाएंगे, ओवर सेंसिटिव हो जाएंगे। यदि आपको आपके अच्छे काम के लिए रिस्पेक्ट नहीं मिली तो वो चीज़ आपको बहुत चुभेगी और उसके कारण थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। कुछ नई शुरुआत करना चाहते थे अपने करियर में, कुछ नया सीखना चाहते थे या नई जॉब नई जॉब ढूंढना चाह रहे थे तो उसके संदर्भ में भी कुछ आपको अच्छा प्राप्त हो सकता है महीने के अंतिम भाग में। यदि आप health industry, fitness industry, research based कोई जॉब करते हैं या फिर इंश्योरेंस बेस्ड कोई भी जॉब करते हैं तो ये महीना आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहने वाला है। है बिजनेस की तरफ। बिजनेस के लिए दसवें घर के साथ साथ सातवें घर को भी देखना पड़ता है। यदि आपके लग्न से देखें तो सातवें घर में केतु बैठेंगे और कुछ ही दिनों पहले केतु यहाँ पर आए हैं। अब जब केतु आते हैं सातवें घर में तो थोड़ा बिजनेस के लिए नेगेटिव समय रहता है, स्पेशली जो शुरुआती डेढ़ दो ढाई महीने होते हैं। तो आपसे मैं यही कहूँगा कि मई से लेकर जुलाई तक कुछ बहुत ज़्यादा रिस्क ना लें अपने बिजनेस में, क्योंकि ये थोड़ा सेंसिटिव समय रहेगा। केतु जब किसी भी भाव में आते हैं तो उसके जो अच्छे कारकत्व होते हैं उनसे आपको थोड़ा दूर करना शुरू कर देते हैं। तो ये भी हो सकता है कि आपका अपने बिजनेस में थोड़ा दिल कम लगना शुरू कर दे, मतलब कि थोड़ा ध्यान आप देना कम शुरू कर देंगे, तो ये थोड़ा नकारात्मक हो सकता है। इसीलिए ये जो सेंसिटिव समय रहेगा दो महीने का, अप्रैल मई जून, अप्रैल तो अब जा चुका है तो मई जून, यहाँ तक आपको बहुत ज़्यादा रिस्क अपने बिजनेस में नहीं लेने। <clears throat> सातवें घर से सातवें में यानी कि लग्न में सूर्य महाराज होंगे, तो गवर्नमेंट से आपको कुछ प्रॉब्लम हो सकती है। हो सकता है आप कुछ ऐसा काम कर रहे हो जिसमें कुछ कोई नया लाइसेंस आपको लेना पड़े या कहीं से आपको कोई नोटिस आ जाए, टैक्स रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो सकती है, जीएसटी रिलेटेड कोई प्रॉब्लम हो सकती है। और यदि आपकी ऑलरेडी कोई ऐसी प्रॉब्लम चल रही है तो उसको जल्दी से जल्दी सुलझा लीजिएगा, वरना आपके लिए वो चीज़ थोड़ी प्रॉब्लमेटिक हो सकती है। मंगल जो कि आपके लग्न के स्वामी है, सत्रह तारीख के बाद आके आपके सातवें घर को देखेंगे तो ये अच्छा होगा। तो महीने के जो मध्य भाग के बाद का समय है वो अचानक से थोड़ा बिजनेस में एक पिकअप आ सकता है, स्पेशली यदि आप बाहर से संबंधित कुछ काम करते हैं तो वो आपके लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। अब थोड़ा और डीप एनालिसिस करते हैं। महीने का तीन पार्ट्स में यदि हम बांट दें तो जो महीने का शुरुआती भाग रहेगा उसमें मैं यही कहूँगा कि थोड़ा आपको अपनी सोच में नयापन लाना पड़ेगा, क्योंकि जैसा मैंने कहा ये एक सेंसिटिव समय रहेगा, तो इसको हैंडल करने के लिए आपको अपनी सोच को थोड़ा बदलना पड़ेगा, उसमें थोड़ी पॉजिटिविटी लानी पड़ेगी, कुछ नए आइडियाज़ आपको लेने पड़ेंगे। अब नए आइडियाज़ और रिस्क में बहुत फ़र्क होता है। नए आइडियाज़ आप <clears throat> डे टू डे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं विदाउट एनी रिस्क, तो इसके ऊपर थोड़ा ध्यान दीजिएगा। जब अपने कस्टमर से, अपने क्लाइंट से, अपने पार्टनर से बात करेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा सौम्यता रखनी पड़ेगी, स्पेशली महीने के शुरुआती भाग में, वरना थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। जो महीने का बीच का भाग है ये बहुत आपके लिए स्ट्रेसफुल रहने वाला है, बहुत सारा काम रहेगा, मल्टीटास्किंग आपको करनी पड़ेगी, कुछ नई अपॉर्चुनिटीज़ आ सकती है, लेकिन आपको बहुत सोच समझ कर उन, उन अपॉर्चुनिटीज़ को एक्सेप्ट करना है। लेकिन आ, काम वाइज बहुत ज़्यादा बर्डन रहेगा काम का। मैं ये नहीं कह रहा उसका बहुत अच्छा रिजल्ट आपको अभी मिल जाएगा, फ्यूचर में ज़रूर मिलेगा, लेकिन काम के हिसाब से, काम के बर्डन के हिसाब से ये महीने का जो मध्य भाग है वो बहुत ज़्यादा आपके लिए बिजी रहने वाला है। अपने कनेक्शंस पर ध्यान दीजिएगा, अपने कनेक्शंस बढ़ाइएगा। जब हम बिजनेस करते हैं तो हमारे कनेक्शंस ज़्यादा होने चाहिए, तो थोड़ा अपने कनेक्शंस पर ध्यान देंगे तो आपके लिए और अच्छा रहेगा। जो महीने का अंतिम भाग है आपके लिए ठीक ठाक सा दिख रहा है। अपने बिजनेस के बारे में कुछ नया सीखने को आपको प्राप्त हो सकता है। थोड़ा मार्केटिंग पर अपने बिजनेस की ध्यान देंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। साथ ही में कोई अचानक से नई अपॉर्चुनिटी आ सकती है, लेकिन बहुत कम समय के लिए आएगी, तो आपको अपने सेंसेस खुले रखने हैं और उस टाइमिंग का ध्यान रखना है कि आपको टाइम अपने हाथ से गंवाना नहीं है, वरना जो भी अच्छी अपॉर्चुनिटी आएगी उसका लाभ ज़्यादा अर्जित नहीं कर पाएंगे। यदि आप एजुकेशन संबंधित, पब्लिशिंग संबंधित, बाहर से संबंधित, ह्यूमन रिसोर्स से संबंधित या ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री से संबंधित कुछ भी बिजनेस करते हैं तो ये महीना आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है। आप चलते हैं रिलेशनशिप की तरफ। सबसे पहले बात करेंगे कि जो नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है उनके लिए कैसा रहेगा महीना। आपसे मैं ये कहूँगा कि महीना इस नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन से निकलने के लिए थोड़ा बहुत पॉजिटिव दिख रहा है, लेकिन महीने की शुरुआत में ज़्यादा कुछ ट्राई मत कीजिएगा, थोड़ा सा धैर्य रखिएगा, थोड़ा सा संयम रखिएगा।
ये जानने की कोशिश आपको ज़्यादा करनी पड़ेगी कि एग्जैक्ट रीज़न क्या है जो आप इस सिचुएशन में हैं। अपने आप में कुछ बदलाव करने की कोशिश करनी पड़ेगी, तभी जाके महीने का जो अंतिम भाग है वहाँ पर कुछ आपके लिए इस सिचुएशन के लिए पॉजिटिव हो सकता है। तो मैं नेगेटिव नहीं कहूँगा, लेकिन पॉजिटिव है, लेकिन थोड़ा धैर्य रखना पड़ेगा नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन से निकलने के लिए। जो लोग नया रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाहते हैं उनके लिए महीना पॉजिटिव है, आ, लेकिन आपको अपने नेचर को और समझना पड़ेगा, अपने प्रोस्पेक्टिव पार्टनर के नेचर को और समझना पड़ेगा, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि अभी भी एक दूसरे को या जिनसे भी आपकी बातें हो रही हैं अभी भी समझने में बहुत ज़्यादा देरी है, बहुत ज़्यादा दूरी है। लेकिन मध्य भाग जो है महीने का वो आपके लिए अच्छा रहेगा, कुछ ना कुछ पॉजिटिव उसमें हो सकता है। जब अपने प्रोस्पेक्टिव पार्टनर से बात करते हैं तो थोड़ा कॉन्फिडेंस दिखाइए, क्योंकि शायद वहीं पर बात थोड़ी अटक जाती है। अब बात करते हैं जो लोग ऑलरेडी रिलेशनशिप में हैं उनके लिए महीना कैसे जाने वाला है। देखिए, केतु रहेंगे सातवें घर में और साथ में पांचवें घर को भी देखना पड़ता है, क्योंकि इमोशंस का भाव है, प्यार का भाव है। केतु अभी अभी आए हैं तो थोड़ा नकारात्मक रहेगा और पांचवें घर के स्वामी ग्रहण योग में हैं जो कि सूर्य हैं, तो महीने का जो शुरुआती भाग है वो लव लाइफ के लिए बहुत अच्छा नहीं रहेगा। थोड़ा सा प्रॉब्लम्स आपको आ सकती है, लेकिन बाद में चीज़ें बहुत हद तक सुधर जाएंगी। थोड़ा और डीप एनालिसिस करते हैं, महीने को तीन पार्ट्स में बांट लेते हैं। जो महीने का शुरुआती भाग है एक से दस तारीख का, जैसा मैंने कहा थोड़ा प्रॉब्लमेटिक रहेगा वो। ये महीना, ये समय रहेगा अपने पार्टनर को और अच्छी तरह से समझने का। अगर वो कुछ गलत भी कहते हैं तो उस पर गलत तरह से रिएक्ट नहीं करने का, आपको रिएक्ट थोड़ा कम करना है। कुछ वो यदि गुस्से से भी कहते हैं तो उस गुस्से के पीछे क्या कारण है, आपको वो चीज़ समझना है, तो आपका रिलेशनशिप बहुत अच्छा हो जाएगा। भले ही थोड़ा प्रॉब्लमेटिक समय रहेगा, लेकिन आप देखेंगे इसको यदि आपने हैंडल कर लिया तो आपके लिए आने वाला समय बहुत अच्छा रहेगा। धैर्य बहुत दिखाना पड़ेगा महीने के शुरुआती भाग में, क्योंकि बहुत सारे चेंजेस आएंगे, वो चेंजेस किसी कारण से ही आ रहे होंगे, लेकिन उन चेंजेस को आपको हैंडल करना यदि नहीं आया तो महीने का शुरुआती भाग लव लाइफ के लिए, रिलेशनशिप के लिए थोड़ा प्रॉब्लमेटिक हो सकता है। महीने के बीच के भाग में चलेंगे तो यहाँ पे चीज़ें थोड़ी बेटर होंगी, लेकिन आपको अपने पार्टनर के ज़िंदगी में थोड़ा इन्वॉल्वमेंट और बढ़ाना पड़ेगा, अपनी इंट्यूशन को, अपनी इंस्टिंक्ट्स को और सुनना पड़ेगा। आ, लेकिन ऐसा दिख रहा है कि कुछ टॉक्सिक लोग हैं आपके दोनों के बीच में, आपके कॉमन फ्रेंड्स हो सकते हैं या उनका कोई फ्रेंड, आपका कोई फ्रेंड, कोई ना कोई ऐसा है जो थोड़ी टॉक्सिसिटी, थोड़ा जहर किसी के कानों में घोलता है आपके बारे में।
या आपके कानों में घोलता है उनके बारे में। ऐसे लोगों को जानिए और इनको अपनी लाइफ से जितनी जल्दी हो सकता है निकालने की कोशिश कीजिए, क्योंकि उनका औचित्य ही यह है कि आपका रिलेशनशिप ढंग से ना चल पाए। ऐसे लोगों को आपको जानना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। जो महीने का अंतिम भाग है रिलेशनशिप के लिए बहुत अच्छा दिख रहा है। जो भी नकारात्मकता पहले 20 दिनों में आई होगी उनसे बहुत हद तक आपको छुटकारा मिलेगा। चीज़ें बेटर डायरेक्शन में बढ़ेंगी, एक दूसरे को समझ पाएंगे, नया एक्सपीरियंस दोनों साथ में मिलकर गेन कर पाएंगे, विश्वास एक दूसरे पर बढ़ेगा जो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा और बहुत ही कंटेंटफुल समय आप बिता पाएंगे अपने पार्टनर के साथ। वह कपल्स जो अपने रिलेशनशिप को एक नए लेवल पर लेके जाना चाहते थे उनके लिए जो महीने का अंतिम भाग है वो बहुत अच्छा रहेगा। तो शुरुआती 20 दिन थोड़े प्रॉब्लमेटिक है, उसके बाद चीज़ें ठीक होती हुई दिख रही हैं। चलते हैं मैरिड लाइफ की तरफ। सातवें घर में केतु हैं, अभी अभी आए हैं कुछ दिनों पहले, तो ये समय मैरिड लाइफ के लिए बहुत अच्छा तो नहीं रहेगा। केतु एक ऐसे ग्रह हैं जिसका जिनका मैरिड लाइफ पर बहुत बुरा प्रभाव पड़ता है। यदि आपकी लाइफ में ऑलरेडी कुछ नेगेटिव चीज़ें चल रही हैं मैरिड लाइफ में, तो ये उन चीज़ों को और नकारात्मक करेगा। तो थोड़ा ये महीना मैरिड लाइफ के लिए सेंसिटिव रहने वाला है। आपको धैर्य रखना पड़ेगा, क्योंकि जो सातवें घर के स्वामी हैं शुक्र हैं, वो बारहवें घर में बैठा है, अच्छा, बैठे हैं, अच्छा है, लेकिन जब सातवें घर से देखेंगे तो छठे भाव में बैठे हैं, तो प्रॉब्लम्स आएंगी, रुकावटें आएंगी, फिजिकल कंपैटिबिलिटी में बहुत ज़्यादा इश्यूज़ रहने वाले हैं। तो ये जो महीना है शादी के लिए बहुत सेंसिटिव है, यानी कि शादीशुदा लाइफ के लिए थोड़ा आपको, थोड़ा नहीं काफ़ी धैर्य बना के रखना पड़ेगा, काफ़ी अंडरस्टैंडिंग आपको होना पड़ेगा, तभी आपके लिए कुछ अच्छा रहेगा, तभी आपके लिए चीज़ें ठीक रहेंगी। मंगल जो आपके लग्न के स्वामी हैं, सत्रह तारीख को राशि परिवर्तन करके बारहवें में आ जाएंगे और वहाँ से वो भी सातवें घर पर दृष्टि डालेंगे। तो सत्रह तारीख के बाद चीज़ें थोड़ी और एग्रेसिव हो सकती हैं, तो थोड़ा आपको संभल के रहना है जो लोग शादीशुदा हैं। थोड़ा और डीप एनालिसिस करेंगे, तीन पार्ट्स में बांट लेंगे महीने को। जो महीने का शुरुआती भाग है, थोड़ा आप और आपके लाइफ पार्टनर दोनों ही इमेच्योर सा बिहेव करेंगे। यूजुअली शायद आप ना ऐसे करते हो, लेकिन ये जो समय रहेगा आप दोनों की तरफ से ही थोड़ी इमेच्योरिटी रहेगी, जिसके कारण वैवाहिक जीवन में और प्रॉब्लम आएगी। एक दूसरे से मन थोड़ा भर सकता है, यानी कि एक दूसरे की तरफ जो आकर्षण होता है वो भले ही फिजिकल हो या इमोशनल, वो दोनों में ही कमी आएगी। हो सकता है मन थोड़ा भटक जाए महीने के शुरुआती भाग में। आ, मैं यही कहूँगा कि थोड़ा चीज़ों को कॉम्प्रोमाइज्ड वे में देखेंगे, कॉम्प्रोमाइज़ करने की कोशिश करेंगे तो आपके लिए ठीक रहेगा, वरना जो महीने का शुरुआती भाग है वो थोड़ा बहुत प्रॉब्लमेटिक रहने वाला है। जब आप महीने के बीच के भाग में चलेंगे, यहाँ पर दोनों ही तरफ अपना आधिपत्य स्थापित करने की बात रहेगी, यानी कि दोनों ही पार्टनर्स चाहेंगे, दोनों ही लाइफ पार्टनर्स चाहेंगे कि शादीशुदा ज़िंदगी में डोमिनेशन उनका हो। आपकी तरफ से ये चीज़ थोड़ी ज़्यादा होगी, आप अपने लाइफ पार्टनर को काफ़ी डोमिनेट करने की कोशिश करेंगे, उसके कारण प्रॉब्लम्स थोड़ी बढ़ सकती है। काफ़ी कटाक्ष के शब्द, काफ़ी कड़वे शब्द बोले जाएंगे दोनों ही तरफ से, आपकी तरफ से थोड़ा ज़्यादा रहेगा, इसके कारण भी प्रॉब्लम बढ़ेंगी। मैं यही कहूँगा कि यदि पॉसिबल हो, अगर आपको लग रहा है कि ऐसी सिचुएशन बन रही है, तो या तो थोड़ा दूर हो जाइए कुछ दिनों के लिए अपने लाइफ पार्टनर से, या एकदम शांत हो जाइए, वरना प्रॉब्लम्स थोड़ी ज़्यादा रहेंगी महीने के बीच के भाग में। जब हम महीने के अंतिम भाग में चलते हैं तो आपको अपनी शादीशुदा ज़िंदगी एक बर्डन की तरह लगने लग जाएगी। आपको लगेगा कि क्या फ़ायदा जब हम इतना कुछ करते हैं उसके बाद भी कुछ हमें ना प्यार मिलता है ना इज़्ज़त मिलती है, तो बहुत दुखी रहेंगे आप अपनी शादीशुदा ज़िंदगी से। कोई बड़ा निर्णय लेने के बारे में सोच सकते हैं, ये उनके लिए कह रहा हूँ जिनकी शादीशुदा ज़िंदगी में ऑलरेडी बहुत प्रॉब्लम चल रही हैं। तो जो महीने का अंतिम भाग है वो भी थोड़ा बहुत प्रॉब्लमेटिक दिख रहा है, थोड़ा बहुत नहीं काफ़ी प्रॉब्लमेटिक है, बहुत सारे नेगेटिव चेंजेस आ सकते हैं। तो ये महीना शादीशुदा लोगों के लिए बहुत अच्छा नहीं है, आपको बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है। अब चलते हैं फाइनेंसेस एंड एक्सपेंसेस की तरफ। ये महीना पैसों के हिसाब से तो आपके लिए अच्छा दिख रहा है। जब हम धन भाव को देखते हैं तो वहाँ पर लाभ स्थान में बैठर बैठे लग्न के स्वामी यानी कि मंगल की दृष्टि रहेगी। ये अपने आप में बहुत अच्छा धन योग बनता है। धन भाव के स्वामी शुक्र उच्च के होकर बैठेंगे बारहवें घर में। अब बारहवां घर है तो वैसे तो खर्चे बढ़ते हैं, लेकिन यहाँ पर उच्च के हैं, विपरीत राजयोग बनाते हुए बृहस्पति यहाँ पे होंगे और ये स्थान शुक्र के लिए, जैसा मैं पहले कई बार बता चुका हूँ, सबसे अच्छा होता है। तो पैसा जो खर्च भी होगा वो अच्छी चीज़ों पर ही होगा, ज़रूरती चीज़ों पर ही होगा। और यदि कुछ बहुत समय से खरीदना चाहते थे, उसके लिए बजट नहीं बन रहा था, तो इस महीने उसके लिए बजट भी आपके लिए बन सकता है, यानी कि पैसा तो आपके पास ज़रूर आएगा। लाभ स्थान को देखें यानी कि ग्यारहवें घर को, तो वहाँ पर लग्न के स्वामी बैठे हैं और साथ ही में वहाँ पे शनि बैठे हैं जो लाभ स्थान के ही स्वामी हैं, अपनी ही राशि में है, अपनी मूल त्रिकोण राशि में है। तो लाभ के अवसर प्राप्त होंगे, लाभ प्राप्त होगा, इच्छा पूर्ति होगी। तो पैसे के हिसाब से तो ओवरऑल ये महीना बहुत अच्छा दिख रहा है। अब थोड़ा स्पेसिफिकली देखते हैं कि पैसा कहाँ कहाँ से आ सकता है। यदि आप रिसर्च बेस्ड कोई जॉब करते हैं, रिसर्च बेस्ड कोई काम करते हैं, इंश्योरेंस संबंधित कोई काम करते हैं तो बहुत पैसा आएगा। यदि आप पब्लिक डीलिंग, ह्यूमन रिसोर्स या फिर एज अ ब्रोकर कुछ भी काम करते हैं, तो एज अ मिडल मैन कुछ भी काम करते हैं, तो कंसल्टेशन का कुछ भी काम करते हैं तो इस महीने बहुत पैसा आएगा। एजुकेशन संबंधित कुछ भी काम करते हैं तो बहुत पैसा आएगा। साथ ही में एविएशन इंडस्ट्री से जुड़े हैं तो भी आपके लिए, या ट्रांसपोर्ट से जुड़ा आपका कुछ भी काम है तो भी इस महीने बहुत पैसा आता हुआ दिख रहा है। पैसा खर्च कहाँ होगा? अपनी पढ़ाई पर, अपने बच्चों की पढ़ाई पर, धार्मिक कार्यों पर इस महीने बहुत पैसा खर्च होगा।
यातायात पर बहुत पैसा खर्च होगा। कोई टेक्नोलॉजी का सामान यानी कि कोई गैजेट, फ़ोन आदि खरीदने पर पैसा थोड़ा खर्च हो सकता है। धार्मिक अनुष्ठानों पर तो पैसा खर्च होएगा ही, धार्मिक यात्राओं पर भी इस महीने पैसा खर्च हो सकता है। साथ ही में इन्वेस्टमेंट के बारे में भी सोचेंगे, लेकिन उसको खर्चा नहीं कह सकते, वो इन्वेस्टमेंट है आपकी, आगे आगे जाके आप आपके लिए काम पे ही आएगी, तो वो भी आपके लिए अच्छा है। साथ ही में खाने पीने की वस्तुओं पर भी इस महीने ज़रूरत से ज़्यादा थोड़ा खर्चा होगा। शायद जो फैमिली डिनर्स होते हैं या फ्रेंड्स के साथ डिनर्स होते हैं वो यूजुअल से थोड़े आपको इस महीने ज़्यादा करने पड़े, इसीलिए खर्चा थोड़ा ज़्यादा होगा। तो पैसा तो इस महीने ज़रूर आएगा और खर्चा भी ज़्यादा नहीं होगा, ठीक ठाक खर्चा होगा। आप चलते हैं स्टूडेंट्स की तरफ। पहले ओवरऑल बात करते हैं। पांचवा घर इंपॉर्टेंट होता है, बुध इंपॉर्टेंट होते हैं यानी कि मरकरी। तो अगर पांचवा घर देखें तो मंगल और शनि की दृष्टि रहेगी, तो एक एग्रेसिव अप्रोच रहेगी आपकी अपनी पढ़ाई को लेकर, आगे बढ़ना चाहेंगे। कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम आपका पड़ता है इस महीने तो उसमें यूजुअली अच्छा ही करते हुए दिख रहे हैं। बुध वक्री हो जाएंगे आ, मेरे ख्याल से तेरह या चौदह तारीख को, तो वो जो समय रहेगा वो थोड़ा सेंसिटिव रहेगा स्टूडेंट्स के लिए, स्पेशली क्योंकि आपके दूसरे घर में बैठे हैं तो थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। फैमिली से सपोर्ट जो आपको चाहिए था शायद वो ना प्राप्त हो, तो वो थोड़ा सा नकारात्मक रह सकता है। लेकिन ओवरऑल तो ये समय ठीक ही दिख रहा है। लेकिन जब हम पांचवें घर के स्वामी को देखते हैं वो राहु के साथ होंगे, तो जो महीने का जो शुरुआती पंद्रह दिन है स्टूडेंट्स के लिए वो थोड़े कंफ्यूजन देने वाले होंगे, काफ़ी कंफ्यूज रहेंगे आप काफ़ी चीज़ों को लेकर। इस महीने में अपनी स्टडीज़ को एक चैलेंज की तरह एक्सेप्ट करेंगे तो अच्छा रहेगा। डिटर्मिनेशन लेवल बढ़ाना पड़ेगा। कुछ ना कुछ पॉजिटिव आपके लिए इस महीने स्टडीज़ में ज़रूर होगा। एक स्टेबिलिटी आएगी, सक्सेस की प्राप्ति हो सकती है, लेकिन थोड़ा ओवर कॉन्फिडेंस से बचें और ज़्यादा अपनी बड़ाइयाँ सुनकर, अपनी तारीफ़ें सुनकर ज़्यादा फूलिएगा मत, क्योंकि वो चीज़ भी आपके लिए इस महीने नकारात्मक हो सकती है। अब बात करते हैं जिनके एग्ज़ाम्स हैं, कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स हैं, कैसा रहेगा महीना। यदि आपका कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम या कोई भी एग्ज़ाम महीने के शुरुआती भाग में है तो अच्छा समय है। आप काफ़ी केयरफुल होकर सब चीज़ करेंगे, आगे बढ़ना चाहेंगे, पढ़ाई अच्छी करेंगे, सब कुछ अच्छे करेंगे, लेकिन फिर भी केयरफुल होकर करेंगे, जिसके कारण जो भी आपका एग्ज़ाम है उसमें परफॉर्मेंस आपकी अच्छी रहेगी। जो महीने के मध्य भाग में आपके कोई एग्ज़ाम है तो आपसे मैं ये कहूँगा कि किसी पे डिपेंडेंट मत होइएगा। साथ ही में उस समय आपका फ्रस्ट्रेशन का लेवल थोड़ा ज़्यादा रहेगा, उसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है आपके एग्ज़ाम्स पर, तो इस चीज़ का ध्यान देना है। महीने के अंतिम भाग में आपका आ, कोई एग्ज़ाम पड़ता है तो अच्छा ही रहेगा, लेकिन मुझे ऐसा भी लग रहा है कि किसी के कुछ एग्ज़ाम्स डिले भी हो सकते हैं, स्पेशली जो बड़े लेवल के एग्ज़ाम्स होते हैं, जैसे कोई गवर्नमेंट जॉब है, कोई कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम है, कोई एंट्रेंस एग्ज़ाम है, अलग अलग तरह के एग्ज़ाम्स होते हैं, तो हो सकता है कुछ लोगों के लिए ये जो एग्ज़ाम्स हैं वो थोड़े डिले हो जाए, उनकी डेट डिले हो जाए, वो आपके लिए थोड़ी फ्रस्ट्रेशन उत्पन्न कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि जो हायर स्टडीज़ करते हैं उनके लिए ये महीना कैसा रहेगा। देखिए, हायर स्टडीज़ के लिए पाँचवें घर के साथ साथ नवें घर को भी देखना पड़ता है। तो वहाँ के स्वामी है बृहस्पति, वो अपनी ही राशि में बैठे हैं, बारहवें घर में ज़रूर होंगे, ये आपके लिए अच्छा ही है क्योंकि जब हायर स्टडीज़ करते हैं तो एक रिसर्च बेस्ड भी काम हो जाता है, तो वो आपके लिए अच्छा रहेगा। जो स्टूडेंट्स हायर स्टडीज़ के लिए देश से बाहर जाना चाहते थे उनके लिए ये समय, ये महीना बहुत अच्छा रहने वाला है, नई अपॉर्चुनिटीज़ आपके लिए आ सकती है। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि थोड़े ओवर सेंसिटिव आप ज़्यादा रहेंगे इस महीने और वो चीज़ आपको थोड़ा तंग करेगी। ऐसा लग रहा है कि बार बार अपने आप से पूछेंगे कि मैं इतना जो मेहनत कर रहा हूँ उसका रिज़ल्ट क्या है। आपको इन चीज़ों में ज़्यादा नहीं पढ़ना, क्योंकि देखिए जब हायर स्टडीज़ करते हैं तो ऑब्वियसली कि कुछ टाइम तो आप स्टडी पे देंगे ही। शायद आपके साथ वाले लोग, जो आपके साथ वाले स्टूडेंट्स हैं वो अब जॉब करने लग गए हों, आप हायर स्टडीज़ कर रहे हैं, तो ये भावना भी आएगी कि मैं शायद जॉब ही कर लेता या जॉब ही कर लेती तो अच्छा रहता। तो इन चीज़ों से आपने दूर रहना है। जो महीने का अंतिम भाग है, जो स्टूडेंट्स हायर स्टडीज़ करते हैं उनसे ये कहूँगा कि प्लानिंग कीजिएगा, आपको कुछ बहुत अच्छे आइडियाज़, बहुत पॉजिटिव आइडियाज़ महीने के अंतिम भाग में आ सकते हैं। वैसे ये महीना ओवरऑल स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा दिख रहा है। जो स्टूडेंट्स लेकिन टेक्निकल सब्जेक्ट्स की स्टडीज़ करते हैं, टेक्निकल लाइन में है, सिविल इंजीनियरिंग की स्टडीज़ करते हैं, कम्युनिकेशन कोई बेस्ड स्टडीज़ करते हैं, उनके लिए महीना बहुत अच्छा रहेगा। और जैसा मैंने बताया, और मैं बाकी कुंडलियाँ भी देख रहा हूँ, वर्ग कुंडलियाँ, जो स्टूडेंट्स मेष लग्न के देश से बाहर जाने का प्रयास कर रहे थे, ये महीना उनके लिए बहुत पॉजिटिव रहने वाला है। चलते हैं सेहत की तरफ। देखिए, राहु लग्न में है और सूर्य भी लग्न में आ जाएंगे, तो ग्रहण योग लग्न में रहेगा एटलीस्ट पंद्रह तारीख तक, उसके बाद सूर्य देवता राशि परिवर्तन कर लेंगे। तो ये महीना सेहत के लिए बहुत अच्छा तो नहीं दिख रहा। मंगल जो आपके लग्न के स्वामी हैं शनिदेव के साथ रहेंगे, वहाँ पे थोड़े अनकंफर्टेबल रहते हैं। ग्यारहवें स्थान में रहेंगे, भौतिक सुख सुविधाओं के लिए अच्छा है, लेकिन छठे भाव से छठा है, पैसा खर्च होगा, ऐसी कोई प्रॉब्लम हो सकती है जिस पर पैसा थोड़ा ज़्यादा खर्च हो। और सत्रह तारीख के बाद लग्न के स्वामी बारहवें घर में ही आ जाएंगे, विपरीत राजयोग तो बनाएंगे लेकिन सेहत के लिए अच्छा नहीं है। तो ये महीना सेहत के लिए थोड़ा सेंसिटिव रहने वाला है। आ, मेष लग्न के जातकों को सर से संबंधित कोई प्रॉब्लम रहती है, एंग्जाइटी की प्रॉब्लम, हाई बीपी की प्रॉब्लम थोड़ा बहुत रहती है, तो ये चीज़ें तो आपको तंग करेंगी ही। लेकिन क्योंकि लग्न में ग्रहण योग बन रहा है तो सर से संबंधित कोई चोट भी लग सकती है। इन चीज़ों का आपने बहुत ध्यान रखना है। थोड़ा डीप एनालिसिस करते हैं। जो महीने का शुरुआती भाग है, इसमें आपको एंग्जाइटी की प्रॉब्लम, कोई इन्फेक्शन, सर से संबंधित प्रॉब्लम और स्लीप डिसऑर्डर्स बहुत तंग करने वाले हैं। जो महीने का बीच का भाग है, रक्त संबंधित विकार, ब्लड डिसऑर्डर्स, हाई बीपी की प्रॉब्लम और जिनको एस्थमा रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है, बहुत दिक्कत आपको होगी, सांस लेने में प्रॉब्लम हो सकती है। इस चीज़ का आपने ध्यान देना है। यदि ज़्यादा ही कुछ प्रॉब्लमेटिक होता है तो देर मत कीजिएगा डॉक्टर को दिखाने में। और जो महीने का अंतिम भाग है, इसमें भी ब्लड रिलेटेड डिसऑर्डर्स बने रहेंगे और इमोशनल थोड़ी प्रॉब्लम रहेगी, जिसका एक इफेक्ट आपके ओवरऑल लाइफ पर पड़ेगा। शायद इमोशनली थोड़े निराश रहेंगे, जिसके कारण आजकल काफ़ी प्रॉब्लम्स इमोशनल अनहैप्पीनेस के कारण ही होती हैं, माइंड रिलेटेड प्रॉब्लम्स। तो वो चीज़ आपको महीने के अंतिम भाग में तंग करने वाली है, थोड़ा ध्यान दीजिएगा अपनी सेहत पर। मेष लग्न के जातकों के लिए मई का उपाय यह है कि आपको महीने के पहले दिन यानी कि एक तारीख को हनुमान मंदिर में एक नारियल और चार लड्डू अर्पण करने हैं और वहाँ बैठकर हनुमान चालीसा का दो बार पाठ करना है और उसी दिन शिवलिंग पर ग्यारह बेलपत्र अर्पण करके शिवलिंग का आपने दूध से अभिषेक करना है और वहाँ बैठकर हो सके तो शिव चालीसा का दो बार पाठ कीजिएगा। यही आपके लिए उपाय है। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए।